नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका आश्रम यूट्यूब चैनल पर। आज का अंक है शौचालय की दिशा। शौचालय कहाँ बनावें, किस प्रकार से बनावें, विशेषकर उस परिस्थिति में जब आपके प्लॉट का आकार आकार महत्वपूर्ण होता है। ये वर्गाकार नहीं है, ये आयताकार प्लॉट है। अक्सर हमने अधिकतर देखा है मामलों में कि वर्गाकार प्लॉट लोगों को बहुत कम मिलते हैं। सत्तर प्रतिशत की स्थिति में हमने देखा है कि प्लॉट के आकार ऐसे ही होते हैं। इसलिए वर्गाकार नहीं, आयताकार प्लॉट में हम आज बताने जा रहे हैं कि शौचालय की स्थिति कहाँ उपयुक्त आती है। क्योंकि जब वर्गाकार स्थिति होती है तो उसमें बताना आसान होता है। हम कई अंक में इस संबंध में बात कर चुके हैं, तो आज हम वर्गाकार प्लॉट की बात नहीं करेंगे क्योंकि इसमें बताना आसान होता है कि ये जोन में कहाँ हमें बनाना चाहिए। आज हम बात करेंगे आयताकार। जब आयताकार हो, आयताकार कहने का अर्थ होता है कि इसकी ये चौड़ाई और लंबाई में अधिक अंतर, कितना अंतर, इसके दो गुने से अधिक, दो गुने से अधिक अंतर हो जाए तो आपको कैसे निरूपित करना है कि शौचालय किस स्थान पे होगा और किस स्थान पर नहीं होना चाहिए। आइए इसमें हम सबसे पहले बात करते हैं कि करना क्या है। आपको केंद्र निकाल लेना है और इसे बत्तीस पग में बांट लेना है या फिर सोलह जोन में। किस प्रकार से बांटते हैं, मेरे पुराने वीडियोस देखिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। आइए हम आगे बढ़ते हैं। जब आप इसे इस प्रकार से बत्तीस, पहले आपको सोलह जोन में बांट लेना है, पुनः इसे बत्तीस पग में बांट लेना है। थोड़ी सी मैं शॉर्ट में बता दूं, एक पग की जो है ग्यारह पॉइंट टू फाइव डिग्री का एक पग होता है और एक जोन साढ़े बाईस डिग्री का होता है। चलिए अब इसमें हम दिशाएं मैं पहले बता दूं, ये इसमें उत्तर दिशा मानी गई है, ये नॉर्थ उत्तर दिशा है और ये साउथ, मैं थोड़ा सा इसे छोटा कर देता हूं तो चीज़ें स्पष्ट होगी। विषय महत्वपूर्ण है, थोड़ा गंभीरता से बिना स्किप किए हुए इसे देखिएगा तो ये पकड़ में आपको आ जाएगा। ये आपकी दक्षिण दिशा है, मैं इसमें फिर से मार्क कर देता हूं, ये दक्षिण है, ये उत्तर दिशा है, ये पूर्व है और ये पश्चिम है। ऐसे तो राउंड फिगर में बता दिया जाता है कि आप इस कॉर्नर पर शौचालय बना सकते हैं या दक्षिण दिशा में बना सकते हैं, लेकिन जब आयताकार प्लॉट हो जाता है तो स्थितियां थोड़ी बदल जाती है। तो ऐसे स्थिति में बिल्कुल एक्यूरेसी, हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी लाने के लिए, मतलब शत प्रतिशत वास्तु सही अवस्था में हो जाए, आपको बत्तीस पग में और सोलह जोन में बांटने के बाद ही ये तय करना चाहिए। किस प्रकार से, तो हमें काउंट कहाँ से करना है ये महत्वपूर्ण हो जाती है। हमें अपने ईशान कोण से काउंट करना है। ईशान कोण का स्थान कहाँ होगा, यदि हमने इसे नॉर्थ माना है, नॉर्थ अर्थात ये जीरो डिग्री, नॉर्थ का अर्थ होता है जीरो डिग्री, इसे यदि हमने जीरो डिग्री माना है तो जीरो डिग्री से पैंतालीस डिग्री पर हमें नॉर्थ ईस्ट होता है। तो ये किस प्रकार से निकालेंगे, आपके पास यदि वास्तु चक्र या इस प्रकार का कोई एपरेटस हो तो निकाल सकते हैं, या फिर आप कैलकुलेशन करके या कंपास के माध्यम से निकाल सकते हैं। तो इसमें हम देखते हैं कि 45 डिग्री ये आती है, 45 डिग्री, ये 45 अर्थात ये नॉर्थ ईस्ट की ये रेड वाली लाइन आपकी नॉर्थ ईस्ट है।
अब है कि नॉर्थ ईस्ट यहाँ क्यों नहीं है, यदि आप पूर्व का वीडियो देखेंगे तो ये समझ में आपको आ जाएगा कि नॉर्थ ईस्ट की दिशा यहाँ है, ये इस कॉर्नर पर नहीं आएगी, चूंकि ये आयताकार प्लॉट है, लंबाई चौड़ाई में बहुत अधिक अंतर है, तो दिशाएं वेरी करती है। हमें ऑलवेज नॉर्थ ईस्ट को 45 डिग्री पर लेकर चलना है इस जीरो डिग्री से। ये जीरो डिग्री नॉर्थ है, 45 डिग्री पर 45 डिग्री पर नॉर्थ ईस्ट होता है। ईशान कोण हमें काउंट यहाँ से शुरू करनी है, तो यहाँ से हमें एक one two three four five seven eight तक मैंने यहाँ काउंट दे चुका है। अब यहाँ आइए मैं इसमें दे देता हूँ नाइन, ये हो गई टेन, ये इलेवन, ये ट्वेल्व, ये थर्टीन और ये फोर्टीन और ये फिफ्टीन। आइए ये हो गई दक्षिण दिशा। दक्षिण दिशा में शौचालय के लिए जो स्थान निकल कर आता है वो चौदह में और पंद्रह में, ये चौदह और पंद्रह में काउंटिंग में आता है। ये चौदह और पंद्रह अर्थात ये दक्षिण का मिड पॉइंट हो जाता है, जिसे हम साउथ कहते हैं, मैंने यहाँ लिख रखा है। इससे जो है एक पग छोड़कर दूसरे और तीसरे पग में कहाँ आता है, यदि हम यहाँ से काउंट करें तो ये चौदह और पंद्रह, यदि हम डिग्री की बात करें, आपको समस्या होती हो पुराने वीडियोस को देखें आपको पकड़ में आ जाएगा। अब आइए ये चौदहवें और पंद्रहवें पग, ये जो चौदह और पंद्रह पग है, ये स्थान आपके शौचालय के लिए दक्षिण दिशा में सबसे अधिक उपयुक्त मानी गई है, क्योंकि सभी पग अलग-अलग देवताओं के स्थान है। इसमें जितनी डिविएशन की गई है, जितने बांटे गए हैं, ये केंद्र निकाल के अलग-अलग देवताओं के हैं। ये दो जगह पे हम उत्सर्जन कर सकते हैं, मतलब अपशिष्ट पदार्थ को निकाल सकते हैं, हटा सकते हैं। तो शौचालय का जोन आपका निकल के आता है चौदह पंद्रह। तो यहाँ पर हम शौचालय का निर्माण कर सकते हैं। आप चाहे तो इस स्थान पर शौचालय का निर्माण कर लें, शौचालय का निर्माण इस स्थान पर कर लें, आप इजी वे में कर सकते हैं। अब मैं यहाँ डिग्रियाँ बता दूँ तो ये डिग्रियाँ निकल कर आती है, ये आती है यहाँ तक हो जाएगी आपकी 180, तो यहाँ 180 से लेकर 180 से लेकर यहाँ तक हो गई 181 डिग्री, तो 181 डिग्री से लेकर 204 डिग्री लगभग तक में आप जो है शौचालय का निर्माण कर सकते हैं। ये बिल्कुल एक्यूरेट निकलेगा। ये स्थिति आप वर्गाकार जगह में भी ऐसा करके निकाल सकते हैं, उससे एक्यूरेसी अधिक सही होता है। हालांकि इसमें मौखिक रूप से ये बोल दिया जाता है कि ये 50% है, आप इसके इस तरफ में शौचालय बना लें, ये सही होगा। लेकिन बिल्कुल सही के लिए हमें इस प्रकार से बांटना अति आवश्यक होता है। ये बिल्कुल सटीक निकलने की संभावना इसे बन जाती है। थोड़ी बहुत वेरिएशन चलती है, एक दो डिग्री चार डिग्री आपकी वेरिएशन है, तो उसमें घबराने की आवश्यकता नहीं है। लेकिन ये इतना से इतना डिग्री में आइए। अब ये हो गई दक्षिण दिशा की शौचालय, आपको इस स्थान पर निर्माण करना चाहिए। अब दक्षिण के बाद आते हैं हम अपने वायु कोण में। तो वायु कोण की बात आती है तो मैं जब यहाँ से जीरो डिग्री से 45 डिग्री को मेजरमेंट करते हैं तो ये आ रही है आपकी नॉर्थ वेस्ट, अर्थात वायु कोण का दिशा ये आ रही है आपकी, ये रेड वाली लाइन, ये दिशा। चूंकि ये आयताकार है, ये यदि वर्गाकार रहता इतना इस स्क्वायर शेप में तो कोई समस्या नहीं थी, बिल्कुल कॉर्नर पे आप बना सकते थे।
अब ये क्या है, यहाँ कॉर्नर वाले स्थान पर वायु कोण में जब एक्यूरेसी की हम बात करते हैं तो वो नियम कहता है। चलिए मैं इसमें काउंट कर दूं, सोलह, सत्रह, अब ये अट्ठारह, ये उन्नीस, ये बीस, ये हो गई ट्वेंटी वन। ट्वेंटी वन के बाद ट्वेंटी टू, ट्वेंटी थ्री, ये दो स्थान आपके लिए उपयुक्त निकल के आते हैं। ये दो स्थान आपके लिए उपयुक्त निकल के आते हैं। इस स्थान पे आप चाहे तो शौचालय की टैंक का निर्माण करें, शौचालय निर्माण करें। ये आपके अपशिष्ट पदार्थ के लिए, क्योंकि ये भाग जो आता है ये डिप्रेशन का भाग आता है, अवसाद का भाग। डिप्रेशन के बाद यहाँ अनवांटेड चीज़ों को आप बाहर निकाल सकते हैं, उसका एरिया यही यही दो डिग्री के बीच में आता है। यदि हम डिग्रियों की बात करें तो यहाँ तक आता है नाइन, नौ अठारह, नौ सत्ताईस, दो सौ सत्तर, दो सौ इक्यासी, दो सौ इक्यासी से लेकर ये आ जाएंगे लगभग लगभग दो सौ, तीन सौ चार, तीन सौ तीन डिग्री तक। दो सौ इक्यासी से लेकर तीन, तीन सौ तीन डिग्री तक का जो क्षेत्र होगा, इस क्षेत्र में आप शौचालय निर्माण कर सकते हैं। हमें आशा है कि शायद आपको पकड़ में आ गया होगा कि शौचालय के निर्माण कहाँ होनी चाहिए। और एक कुर्सी के लिए यदि आप इस प्रकार से बांटते हैं तो आपको सही चीज़ें पता चलती है। आज के अंक में इतना ही, धन्यवाद।